वेगनार की एक्सल 5 यहाँ पे लॉंच होने को आ ही गई है एस साल के अंदर तक लॉंच हो जाएगी लेकिन इसकी जो इंटिर्स है वो स्पाई हो गई है अन्वीलिंग नेक्स मन्त मोस्ट प्राइबली हो ही जाएगी तो बात करते हैं हम आज इस वीडियो में मैं एंट्वन बैंटी टर्ग ड्राइव के इस नए वीडियो में आपको फिर से स्वागत करता हूं वीडियो पसंद है तो जाने से पर लाइक का बटन जरूर से दो बात है नहीं ने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तू भी जरूर से बढ़ते हैं यहां पर वीडियो की और देखिए यहां पर वागनार के XL5 जो है उसके पहले के वीडियो में आपको सारी इंफरमेशन मिल जाएंगे कैसी थी उसके डिजाइन लेओट वगरा उपर आई बटन में जाए यह दो तीन वीडियो बना के रखे हैं मैंने उन में सारी इंफरमेशन आपको मिल जाएंगी तो यहां यहां पर बात करते हैं mainly interior के बार में यहां पर interior में वही वागनार का interior layout जो है उसको use किया गया है लेकिन यहां पर थोड़ी बहुत upholstery में changes आपको दिखने वाला है क्योंकि यहां पर आप देख सकते हैं dashboard में camouflage लगा है मतलब कि वहां पर कुछ एक नया bits आपको यहां पर provide किया जाएगा बाकी overall interior layout जो है वह वागनार के साथ share किया जाएगा इखा तो नए-nay features आपको यहां पर मिल सकते हैं लेकिन वह छोड़के और कोई changes नहीं है touchscreen infotainment system है बाकी यही है mainly layout जो की है वागनार के साथ share हो रही है dual tone layout है all black interior यहां पर provide नहीं की जारी है तो यहां पर नए features की और अभी क्या extra features रहेगा उसकी information लगी है लेकिन अच्छी से pack होगी automatic climate control airbags EBS EVD फिर साथी साथ powered mirrors वगरा जितनी भी segment की basic features है वो सारे आपको provide के जाएंगे updated upholstery premium upholstery यहां पर आपको मिलने वाली है साथ ही साथ यहां पर थोड़ी सी exterior की बात कर लेते हैं तो जैसे मैंने पिछले वीडियो में कहा था spread headlamp setup होंगी जैसे कि XL5 में है वैसे ही spread headlamp setup है तो यहां पर spread headlamp setup में ऊपर DRL शायद से provide नहीं किया जाएगा जैसे कि आप spy images में देख सकते हैं तो DRL की जगे यहां पर आपको indicators और नीचे headlamp और उसके नीचे fog lamp यहां पर आपको provide किया जाएगा तो थोड़ा सा SUV crossover appeal जो ह जो है वो पेट्रॉल एंजिन के साथ लांग चोगी दे कि अभी फिलाल तो मारुती का जासा कोई थोस प्लान नहीं है कि वैगनार की electric variant launch करें एक future of EE करके यहीं लोग patented file किया है जिसमें electric crossover or ICV launch करने वाले हैं लेकिन उसकी कोई ऐसी reports नहीं है मारुती ने भी कह दिया है कि अभी at present वो उतारने नहीं वाले हैं लेकिन auto expo पास में आ रहा है इसलिए electric version पहले भी testing में था अभी production version में यह testing कर रहे है और वैगनार के XL5 थोड़ी से premium product है वैगनार से तो थोड़ा सा उनमे electric version अगर add करके provide कर दे तो यह यहां पर इनके लिए भी profitable अगर customers को थोड़ी सी प्राइस हजम करने भी भी आसानी होगी क्योंकि नेग्जा डीलर्शिप के थ्रूए वैगनार की यह XL5 सेल होगी यहां पर इसी लिए वैगनार की XL5 पर यह power train को test किया जा रहा है before auto expo साथ ही साथ वैगनार की XL5 पहले भी petrol और यह जो normal IC engines के साथ test हो चुकी है तो उसके वीडियो में मुझे कहना था जिसमें आपको एक हाथ दो confusion रहता है कि क्या वैगनार की electric आ रही है या वैगनार की XL5 electric हो रही है यह भी मैंने confusion दूर कर दिया इंटिरियर्स भी आपने spy कर दिया है auto expo में इसके launching होगी तब आपको और साथा information provide कर जाएगा बस इस वीडियो म में इतना ही रखते हैं यह वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया आपका दिन शुबहु